प्रवेश जी कह रहा है, मैं इस चीज को लेकर बार-बार ये सवाल उठते हैं, कि जुलूस निकलते हैं, और खासकर जो मस्जिद हैं या फिर मजारे हैं, वहाँ पर इस तरह के जुलूस निकलते हैं, भड़काओ नारे बाजी होती है, वो उकसाती है, इस पर जवाब आपक इस हिंदुस्तान में आजादी से पहले भी शवे बारात और ईद पर जुलूस निकलता है, मुझे प्लीज बीच में नी, बीच में नी, प्लीज आप इनको खूब नारे लगते हैं, वो जुलूस हिंदु धर्म के जो लोग हैं, उनके महले से भी निकलते हैं, मंदिर के सा हैं नहीं है क्या, और इसके अलावा जो है चर्च के सामने से भी निकलते हैं, गुर्दवारे के सामने से भी निकलते हैं, लेकिन हजार साल के इतहास में मुझे एक चीज बता दीजे के शब बारात या फिर ईद के जुलूस के लोगों को, मुस्त हिंदुों से डर रहा हो, क्रिस्चनों से डर रहा हो, सिखों से डर रहा हो, किसी पार्सीों से डर रहा हो, या उसके लिए पुलीस लगानी पड़ी हो, अगर शिवम्त्यागी दंगाई है, तो वो जो सलमान है, वो उसकी यात्रा निकल रहे हैं, उस पर पत्थर क्यों नहीं मार रहा है, वो पिछले आलावा त्रेपुरा और जर्थ अलावा बंगाल और इसके अलावा बिहार आ यह एंड भाजपा और भाजपा शासीत राजों का विशे नहीं Channel अजिंध कराज राज ए तो वह पर पंतर बादी चल रही हैं ममतब एनर्जी की राज है तो भी पंतर बादी चल यानि के एक समाज के बहुतायत के लोग जो भी है वहाँ पर खड़े वो पत्थर मार रहे हैं और दूसरा पिट रहा है यह सचा ही है यह है पैटर और यह है प्रब्लम्ताज जी उन्होंने एक सवाल पूछा है और वो यह कह रहे है क्योंकि आज पूरा देश इस बात को सवाल उनका यह है कि हर जगा जब हिंदू अपनी यात्रा निकालता है या फिर जुलूस निकालता है चाहे वो नवरात्रो चाहे वो दुर्गा पूजा हो तभी यह क्यों होता है देखिए एक तो यह की साजिशे की जा रही है बाकाइदा अच्छा दूसरी चीज यह की ए जब है तिस गोली लगा के करंट मार के नाखुन उखाल के मार दीजे अब यह सवाल पूछा है जब बोल ले दिए ना पर नाखुन उखाल रहे हैं जवाँ जवाब जए इस विए उखाले क्योंकि पुलिस दॉख पर मूग तर चकपनी उत्ति उत्ती पुलिस उत्ती एक मुए तारे के राम ब努्राइए पड़ा जिए इसके वित गई इैढ़ी मैं सुचारीता जी कह रहा हूं कि आप यह बताएब eight हुग खरने करें वारेet एक मिनट टुक जाएए आपकी सरकार है आप जवाब दें सुन लीजी आप ये बताईए छट पे लड़का चड़ गया किसी वज़ेसे चड़ा वहाँ हिलाता रहा दीजी पी सर को लीजे रेलिंग तक एक प्रवेजी एक एक करके बाता है रेलिंग तक गिरी तीक है उसके ब गई इतना सब कुछ हुआ सुचारिता जी पुलिस कहा दी एड्मिनिस्टेशन कहा था क्या इनकी जवाब दे नहीं ये शीवमतियागी कि बिल्कुल है बिल्कुल है मेरी बात सुनिये ममतास जी आपके लॉजिक के हिसाब से जहां जहां लिंचिंग हुई है और जहां जहा यहां पर यहां पर राम गोपाल को मारने वाले भी आपके लिए और इनके लिए पुलिस उसको रोकती है अगर अगर भी ने आपने का पुलीस की वजह से मारा गया आप उन लोगों को सनक्षित करना है जिनों नहीं नहीं पुलीस की फेलियर है यहां पर सवाल उट रहे है यह सब को छो रहा था पुलीस कहा थी उनोंने का अगर मारा गया क्योंकि मैं तो इसे लिंचिंग कह रही हूँ इसले कह रही हूं क्योंकि एक व्यक्ति अकेला इतना टॉर्चर दूसरे व्यक्ति को नहीं कर सकता, वहाँ पर भीड रही होगी जिन्होंने मिलकर ऐसा हमला किया और ऐसा वहिशियाना अमला किया, कि नाखुन उकार दिये, सर पर हमले कर दिये, गोलियों के छरों से वो बेहुश हो गया, इतना कुछ हुआ पुलिस से बच करके इन्होंने अपराद तो कर लिया, तो पुलिस का पहला काम था, तो प्रिवेंट क्राइम, नहीं हो पाया, तो इंविस्टिगेट क्राइम, और इन्विस्टिगेट करने में फुलिस अपनी जिम्मेदारी कंटिन्यूस है, अब बोन नसीयत नदीर मिलेगी, फिर न कहिएगा, कि आपके उपर, यह जब कह रहा हूँ, आप तो मैं मुल्जिबान को समुद करना अपना भला चाते हो, आपनों समर्पर कर दें, वरना आप और आपके सपोर्ट सिस्टम को बिल्कुल मिट्टी में मिलने के इंतिजाम हो जाएगा, याद कर ले कि इस आपके तले जिनों हरकत थी, उनका पहले क्या हुआ, अपनी खैरिया चाते हैं, जाके ठाने में या नाले में आज दो समर्पर कर दें, क्योंकि पुलिस के उ आप सुनिये जरा, हाजी साब को भी मैंने अभी यही बात बोली, जब वो अब लिस्ट दिखा रहे थे, मैंने का ये आरोपियों की लिस्ट है, जिनोंने हत्या की है, अब ये लिस्ट में इन आरोपियों के नाम है, वहाँ पर जब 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 अमिताब यश निकले, सुनिय नहीं बोलेंगे, सीधी बात ये है, कि जब अमिताब यश वहाँ पर सड़क पर उतरे थे, तो उस समय इतने लोगों ने ये बात रखी आचारे जी, कि वहाँ पर अमिताब यश जब दोडा रहे थे, तो उन उपद्रवियों को दोडा रहे थे, जो इस हत्या के बाद गु शीज देख लिजे एक व्यक्ति की हत्या हुई है लेकिन प्रकार की कोई कारवाई आप ने देखी हाँ भुष्ट जयाना हमाऊर। तो हम रोट पर उतर के आएंगे लेकिन कि आपने देखा कि किसी को पकड़ करके इस प्रकार से किसी के साथ बरबरता की गई हो नहीं किया गया ना यही वास्तविक्ता में फरक है यही वास्तविक्ता में हमारे अंदर और आपके अंदर फरक है एक बात और कहना कहूंगा